आज के दौर में स्मार्टफोन चार्ज करना सबसे बड़ी परेशानी है क्योंकि आप हर जगर चार्जर नहीं ले जा सकते और ना ही पावर बैंक को आप हमेशा साथ रख सकते हैं ऐसे में वैग्यानिकों ने शरीर की मदद से बिजली पैदा करने का यंत्र तयार कर लिया है ये गैजट शरीर की हरकतों से उर्जा पैदा करेगा वैग्यानिकों ने मेटल का एक टैप बनाए है जो शरीर की मामली हरकतों से बिजली पैदा करने में सक्षम है अमरीका की Buffalo University के एक वेग्यानिक ने बताया कि हमारा शरीर इतनी बड़ी मात्रा में उर्जा पैदा कर सकता है इसलिए हमने सोचा कि इस उर्जा का सही इस्तमाल करे शोत करताओं ने इसके लिए Try Boy Electric टक्निक का इस्तमाल किया है इस टक्निक में दो पदार्थों को एक दूसरे के संपर्ख में लाकर उर्जा पैदा की जाती है इस टैब में सोने और PDMS का इस्तमाल किया गया है ये टैब जब शरीर के किसे हिस्से से जोडा जाता है तो जो उसकी हरकत से इसके मौजूद दोनों पदार्थों के संपर्ख में आते हैं तो उससे उर्जा बनती है जैसे की कोई उंगली उठाता है या हाथ घुमाता है या फिर पैर चलाता है गैग्यानिकों का कहना है कि इस यंत्र के मदद से 124 वोल्ट का करंट पैदा किया जा सकता है ये उर्जा लाल रंग की 48 LED लाइटों को एक साथ जला सकती है हाला कि फिल्हाल इस तकनी के इस्तमाल से मोबाईल को तुरन चार्ज नहीं किया जा सकता वही शोट करता इस उर्जा को जमा करने के बारे में भी विचार कर रहे है देश और विदेश की हर तरह की न्यूज को हिंदी में सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल लोकमत न्यूज हिंदी को सब्सक्राइब करना ना भूले